हैलो फ्रेंड्स तो आज हम सीखने वाले हैं और देखने वाले हैं बहुत सारे वेश्टेबर और फ्रोड्स उनके प्लांट्स और ट्रीज कैसे होते और कैसे उगाया जाते हैं वाव सबसे पहले दिखेंगे कट हेल वाव यह तो जड में वह जड में बिर्कुल तने में भी कट हेल देख सकते हैं आप लोग मतलब यह मोटे तने में भी उगतार ऊपर जो पतले पतले इसके तने होते हैं वहाँ पे भी कट हेल काउंट करें वहाँ सारे हैं और छोटे-छोटे जो तने वहाँ पी देख सकते हैं आप कट हैल इसको एंगलिस हम बोलते हैं जैक फ्रूट मेंस कट हैल और यह बहुत बड़े-बड़े हो जाते हैं इनका वेट जो है 20 kg तक हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है और यह पकता भी है क्लो सागए यह पर थोड़ा से देखेंगे यहां पर वाँ वाँ वड़ीश ले शकते हुए इसमें क्या हो सकता है इसको बोलते हैं हम कद्दू वाँ इat बीक कद्दू लूक अबर हीर come closer and look over here it's a big kaddu we call pumpkin, also the salt, pumpkin and kaddu also in English it's too heavy wow it's too heavy okay and let's find out here these florals in the flower one comes from fruit which is the vegetable लिवाली आती है फ्लार के बाद की तो मैं आपको एक छोटा जोटा पंकिन दिखाने हूं वह स्मौल पंपकिन देखे रहे हैं उसके बाद किए इसमें है देख़ो कैसे डबलब होता है बाद में यह कितना बड़ा हो जाएगा इतना बड़ा हो जाएगा थेखा आपने अब छोटा यह समकीन क्वेशपल भी तक हमारे लिए बहुत ही बहुत ही बेनिफिविशह है वोगे और हम सर्च करते हैं यहां पर क्या और भी पंकीन है क्या है क्या कर दो हो तो वाइट भॉज वेरी अमेजीव वाव डिस अलसो पंकीन वाव लुग ओवर यह इस लोगे यह इस अधिकेंगे बहुत सारी वेचेबल्स जो आप लाइब देखेंगा और उसको लर्न करें आपको यह भी पता होगा कि यह vegetable कहां कहां उगाई जाती है और कैसे दिए ok come with me white color के पिरिंजल श्था जल्दी पताओ जल्दी से जल्दी से वड़ाऊ किस कलर पाई एक है किस कलर के बताओ जल्दी पताओ किस कलर का यह इसको तोड़ो तोड़ो खीच लो वाव उपर दिखाओ इसको उपर दिखाओ कौन से कलर का है वाइट कलर वाव यह है फ्रेंड्स बिग लेमन बड़े वाले निवू आपने कभी इतने बड़े निवू देखे हैं क्या अभी यह कच्छे हैं जब यह पकेंगे तो इनका कलर हो जाएगा यलो और इनकी पेड को देखते हैं जो यह ट्री होता है राउंड 15 फीट का होता है 15 फीट का होता बाट इस पर देखो कितने बड़े बड़े नीवू लगे हुए हैं बिग लेवन हेयर अभी यह कच्छे हैं कोई बात नहीं पकेंगे फिर हम इसको वाव यह बनाना ट्री बनाना का पिट देखो कैसा होता है लंबा उत आ 试ाफी और यहे वह बनाना लगे हुए है बहुत सारे यह देखो यह इसका ट्री बड़े-बड़े पत्ते होते इसपर हम पहले पत्तों पर कहा ना भी खा लिया करते थे पहले अब तोucht कम लेग खा बनाना अब ही यह वीपक जाते हैं और इनका उजाता है बाद में यालो कलर यह देखो फ्रैंड्स यह है गवावा ट्री मेंस अम्रूद का पेड और इस पर अम्रूद लगे वह यह आ यह देखिए गुँआवा गुरीन कलर गुँआवा और यह दीरे बढ़ाओ जायागा उसके बात यह पक जायगा फिरंगे से खा लेते हैं यह है अमरूत का पीडो कि एलिएव अब हम देखने जाल यहां पर क्या है क्या आप लोग देख के बता सकते हो क्या यहां प यह है चिली मतलब ये है मिर्च वाव रैड कलर चिली कौन से कलर की चिली है ये रैड कलर चिली और ग्रीन कलर चिली और ग्रीन कलर चिली और अगर आप इसे खाते हो तो आपको पता है आपको मिर्च लग जाएगी मिर्च का पौधा देखना है चिली का पौधा कैसा होता है छोटा चार फिट का भी होता है जो अलग अलग वराइटी जोती है इसमें बट यह बहुत छोटा वाला है ये एक से डेट का है प्लांट इसका लेकिन देखो यहाँ पर कितने सारे यहाँ पर चिली लगे हुए हैं कितने सारे वाओ वेरी नाइस ग्रीन कलर चिली एंड रेड कलर चिली ओके फ्रेंड्स तो आप भी को मोका मिलेगा तो उने का और यहां देखेंगे हम यह है हमारे पास लेडी फिंगर लेडी फिंगर लेडी फिंगर मींस लेडी के उंगली नहीं है मतला लेडी फिंगर ये वेस्टेबल है एक और इसको भी हम बहुत पसंद से खाते हैं और ये ग्रीन वेस्टेबल में आता है और देखेंगे इसका प्लांट कैसे ता ग्रीन कलर का प्लांट भी होता है और ग्रीन कलर के हमारी जो है लेडी फिंगर भी होती है जिसे हिंदी में भिंडी बोलते हैं ओके फ्रेंड्स चलो आगे देखते हैं यह किसका प्लांट है क्या बता सकतो जनरली आप लोग ने हर जगह देखा होगा इसे यह शहरों में भी बहुत है और गाओं में तो मिली जाता है और यह फलो का राजा और इसका नाम है मैंगो ट्री इसको अभी नहीं बोल सकते हैं क्योंकि अभी छोटा है इसलिए हम इसको फ्लांट मैंगो का क्या है यह प्लांट है लेकिन दीर दीर बड़ा हो जाएगा और मैंगो ट्री बन जाएगा फिर इसमें आएंगे बहुत सारे मैंगो ग्रीन कलर्ट्री यह क्या है करे ले इसे बोलते हैं इंगलिस में बिटर गॉड बिटर गॉड इसे गाड नहीं बोलना है इसे क्या बोलना है बिटर गॉड बिटर गॉड मतलब बिटर मतलब तीखा यह होता है तीखा लेकिन क्या करते हो फ्रेंड साप इसे आप नहीं खाते हो लेकिन आपको है क्या इसे खाने से बहृत भी मारी ब서 से फ़ाइब बहुत ही क्काई आप им्ट्रीस नीए सब हैं सबhouse लटके हैं सारे बिटर गॉर्ड और दोस्तों ये हैं खेट के मालिक और ये किसान भी हैं और ये हैं मेरे पिता जी जो डेली में रहते थे लेकिन अब रहते हैं गाउं में और खुब खुश रहते हैं क्या है ये ओके कुंदरू नोट बताया है ये है कुंदरू और इसे बोलते हैं इंगलिश में I V God मतलब कुंदरू और इसका कलर होता है ग्रीन और रेड भी हो जाता है बाद में वाओ ये क्या है वाट इस दिस इस कैसका नाम आपको पता है इसे बोलते हैं इस्पंज गॉड और यह तोरी की तरह दिखता है लेकिन तोरी से बहुत बढ़ा होता है और यह जादा दिन तरह छोड़ देते हैं तो यह मोटा हो जाता और इससे सब्जी सही नहीं बनती है वाव यहाँ पर कितन लाँ आक्सीजहन वाव वैरी अमेजिग रेलि तो यह क्या है इसको बोलते हैं इस्पंज लोकी आ यह क्या है व्हाव क्या बतासकते हूं ये जनलि आप लोगों ने देखा होगा ये क्या है इसे बोलते हैं बौटल गाओड क्या है बौटल गाओड मीन्स लौक की बौटल गाओड वाओ ये ये वाँ-वाँ देखो ये Nीचे भीizada होता है और लटक के भी हो सकता है हैंगिंग भी हो सकता है और नीच्छे यह सर्फिस पर भी हो सकता है तो भूस है हैं यहां पर और देखेंगे आगे वाओ आझा घ्रीन कलर लेंकिलर बॉकन नगत को टो एने वीडियो के लिए हमारी चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू